Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS Application Development के अंदर, वो है किस तरीके से हमने Curl Down transition इफेक्ट जो है वो एम्बेड करना है अपनी एप्लीकेशन के अंदर। इससे पहले हम कर्ल अप और अदर जो फ्लिपिंग ट्रांजिशंस के जो कैटेगरीज के जो टाइप्स थी वो हम उनके video tutorial अपने चैनल के ऊपर ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। अगर वो वाले वीडियो हमारे आपने फॉलो नहीं किए तो प्लीज़ वो भी आप एक बार ज़रूर देख लें। तो चलिए आज की एग्ज़ाम्पल पहले मैं उसकी जो लाइव रनिंग एग्ज़ाम्पल है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप बड़े ही इजी एंड सिंपल वे के साथ इस तरीके की जो एग्जांपल्स हैं वो अपनी iOS डिवाइसेस के लिए Xcode के अंदर Swift लैंग्वेज की हेल्प के साथ डेवलप कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप सिमुलेटर में मेरी एक लाइव रनिंग एग्जांपल देख सकते हैं। मैंने एक इमेज जो है इमेज व्यू को यहाँ पे लिया हुआ है जिसमें आप मिक्की माउस की इमेज को देख पा रहे हैं और साथ में मैंने येलो कलर में एक बटन लिया हुआ है ताकि जैसे ही मैं इस बटन के ऊपर क्लिक करूं तो उसी टाइम पे मेरी जो एनिमेशन है, जो ट्रांजिशन है वो इफेक्ट कर पाए एप्लीकेशन के अंदर। तो चलिए स्टार्ट ट्रांजिशन के ऊपर क्लिक करते हैं और जैसे ही मैंने इसके ऊपर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं Curl Down जो है इफेक्ट यहाँ पे नज़र आ रहा है आपको मिक्की माउस की इमेज के ऊपर। तो फिर से मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ, फिर से क्लिक करता हूँ स्टार्ट ट्रांजिशन बटन के ऊपर और यहाँ पे आप देख सकते हैं बटन का भी जो कलर है, जितनी टाइम तक आपकी ट्रांजिशन यहाँ पे इफेक्ट करती है उस टाइम पे आपके जो बटन का कलर है वो ग्रीन होता है और फिर से जब आ, आपकी ट्रांजिशन ख़त्म हो जाती है उसके बाद में फिर से मैंने बटन का कलर जो है वो येलो कर दिया है। और फिर से एक बार आप देख सकते हैं लास्ट टाइम पे किस तरीके से ये एप्लीकेशन में जो ट्रांजिशन इफेक्ट है Curl Down वो यहाँ पे वर्क करता है। तो ये है हमारी आज की एग्जाम्पल, इसी को हमने इम्प्लीमेंट करना सीखना है। मगर इम्प्लीमेंट करने से पहले आपको पता ही है कि मैं जितने भी video ट्यूटोरियल्स अपने चैनल के ऊपर अपलोड करता हूँ, प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंटेशन से पहले मैं आपको थ्योरी के रिलेटेड जो इम्पॉर्टेंट टर्म्स होती हैं उनके बारे में ज़रूर बताता हूँ, ताकि आप गूगल पे इन टर्म्स को सर्च करके इनके बारे में और भी जो नॉलेज है वो गेन कर पाएँ। तो थ्योरी के अंदर सबसे पहली जो टर्म हमारे पास यहाँ पे आती है वो है एनिमेशन। तो एनिमेशन काफ़ी क्रिटिकल पार्ट है आपकी iOS के अंदर यूज़र इंटरफेस का, क्योंकि यही हमारी एप्लीकेशन को एबिलिटी प्रोवाइड करती है ताकि आप यूज़र की पर्टिकुलर एरिया पे जो एप्लीकेशन के अंदर जो है वो अटेंशन बना पाएँ और एनिमेशन से आपकी जो एप्लीकेशन है वो काफ़ी पॉलिश्ड हो जाती है और काफ़ी इजी टू यूज़ जो है वो निकल के आती है। iOS के अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट APIs मिलती हैं जिनकी हेल्प के साथ आप एनिमेशन एंड ट्रांजिशंस जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। उनमें से सबसे जो सिंपल API है एनिमेशन के लिए वो है UI view dot animate. तो चलिए यहाँ पे जो UI view dot animate है वो सबसे ईजीएस्ट वे है ताकि आप किसी भी एप्लीकेशन के अंदर जो एनिमेशन है वो आ, अप्लाई कर पाएँ। आपको करना बस इतना है कि आपको जो एनिमेटेबल प्रॉपर्टीज़ हैं उनकी वैल्यूज़ को आपने मॉडिफाई करना है और iOS आपके लिए ऑटोमेटिकली जो है वो एनिमेशन यहाँ पे निकाल के लाएगा। तो यहाँ पे आप मल्टीपल प्रॉपर्टीज़ की वैल्यूज़ को चेंज कर सकते हैं एक ही एनिमेट ब्लॉक के अंदर। अब बात करते हैं ट्रांजिशन की। तो ट्रांजिशन जो है प्री डिफाइंड्स हैं, काफ़ी लिमिटेड है आपके पास, मगर काफ़ी पावरफुल है। आप इनको यूज़ करके अपनी एप्लीकेशन को बहुत ही अट्रैक्टिव जो है वो बना पाएंगे। अगर कॉमन बात करें तो आपके पास सेवन तरह की जो ट्रांजिशन एनिमेशंस ऑप्शंस वो है वो अवेलेबल हैं iOS के अंदर। Swift की कोडिंग के थ्रू आप इन्हें अप्लाई कर सकते हैं, जिनको तीन कैटेगरीज के अंदर जो है वो डिवाइड किया गया है। तो सबसे पहली जो कैटेगरी है वो है फ्लिपिंग, जिसमें हमने चारों टाइप की जो यहाँ पे फ्लिपिंग है, चाहे वो फ्लिप फ्रॉम लेफ्ट हो, चाहे फ्लिप फ्रॉम राइट हो, टॉप बॉटम, ये हमने ऑलरेडी इनके रिलेटेड एक एक video tutorial जो है अपने चैनल के ऊपर जो है वो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। अब बात करते हैं सेकंड कैटेगरी जो कि है कर्लिंग। तो इनमें ट्रांजिशन कर्ल अप भी मैंने video tutorial चैनल के ऊपर अपलोड कर दिया है। अब जो आज की एग्जांपल के अंदर आपको मैं बता रहा हूँ वो है transition curl down, और अदर कैटेगरी के अंदर आता है हमारे पास ट्रांजिशन क्रॉस डिसॉल्व। तो ये तो थी बातें थ्योरी के रिलेटेड जो आपके लिए जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट था। अब हम देखेंगे प्रैक्टिकली इस एग्जाम्पल को हमने कैसे इम्प्लीमेंट करना है। तो प्रैक्टिकली इस एग्जाम्पल को इम्प्लीमेंट करने के लिए सबसे पहले इस प्रोजेक्ट को मैं स्टॉप कर देता हूँ, पूरे प्रोजेक्ट को मैं क्लोज़ कर देता हूँ। एक नए प्रोजेक्ट के साथ यहाँ पे हम Xcode के अंदर शुरुआत करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक नया प्रोजेक्ट जो है वो क्रिएट करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन जो है वो सिलेक्ट की है। तो इसमें से हम ऑप्शन जो सिलेक्ट करेंगे वो करेंगे सिंगल व्यू ऐप। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब आपने प्रोजेक्ट नेम के अंदर आज की एग्जांपल का जो भी आप नेम देना चाहते हैं वो यहाँ पे आप दे सकते हैं।
तो मैंने इस तरीके से एक नेम प्रोवाइड कर दिया है। लैंग्वेज जो हम यूज़ करेंगे वो हम करेंगे Swift. अब हमने नेक्स्ट पे क्लिक करना है और अपने लैपटॉप के अंदर जहाँ पे भी आपको अच्छा लगे आप एक फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं, ताकि आज की एग्जांपल का जो सारा सोर्स कोड है उस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर जो है वो सेव हो पाए। तो मैंने इस तरीके से एक फ़ोल्डर जो है वो क्रिएट कर दिया है और इस फोल्डर के अंदर पूरे का पूरा प्रोजेक्ट मैंने यहाँ पे क्रिएट कर दिया है। तो आप देख सकते हैं मेरा जो यहाँ पे प्रोजेक्ट है वो क्रिएट हो चुका है। अगर मैं आपको बिल्ड सेटिंग्स के अंदर दिखाऊं तो जो Swift का वर्जन है वो मेरे पास है यहाँ पे 5, और अगर बात करें Xcode की तो वो है 10.2.1। अगर आपके पास इससे भी हायर वर्जन है तब भी आप इस एग्जांपल को इसी वे के साथ ईजिली डेवलप कर पाएंगे। और जो मेरे पास लैपटॉप है ये है मैकबुक एयर। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो video ट्यूटोरियल्स हैं उनके सबसे बढ़िया जो मेथड्स हैं वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और इन केस कहीं पे भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें यूट्यूब की वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर हमें डायरेक्टली ईमेल भेज सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपकी जो भी क्वेरी होगी उसका जो सोल्यूशन है वो जितनी जल्दी हो सके आपको दे पाएँ। अब हमने इस एग्जाम्पल को इम्प्लीमेंट करने के लिए सबसे पहले जो आप इमेज देख पा, आपने यहाँ पे इमेज देखी थी, मैं आपको फिर से एक बार दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जो मिक्की माउस की इमेज है इसको हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा अपने प्रोजेक्ट के अंदर। तो यहाँ पे असेस फोल्डर के अंदर हमें यहाँ पे लेके आना पड़ेगा। तो इमेज जो है वो आप गूगल पे सर्च करके कहीं से भी जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने पहले से ही जो इमेजेस हैं वो डाउनलोड करके रखी हुई हैं। आप देख सकते हैं मिक्की माउस की जो इमेज है वो जेपीजी फॉर्मेट के अंदर मेरे पास यहाँ पे पड़ी हुई है। तो मैंने इसको डायरेक्टली ड्रैग एंड ड्रॉप किया यहाँ पे इस असेस फोल्डर के अंदर। तो मेरी इमेज जो है वो इंपोर्ट हो चुकी है प्रोजेक्ट के अंदर। अब हमने मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर जाना है और अपनी एप्लीकेशन का जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो यहाँ पे रेडी करना है। तो सबसे पहले इस ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू हम सर्च करेंगे व्यू सॉरी इमेज व्यू, और इस इमेज व्यू को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे यहाँ पे कैनवस के ऊपर। अब हमने इसको अपने अकॉर्डिंगली जो है साइज़ यहाँ पे प्रोवाइड करना है। एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर जाने के बाद आपने जो इमेज मिक्की माउस की है वो यहाँ पे लगा लेनी है। इसका जो कंटेंट मोड प्रॉपर्टी है इसको स्केल टू फिल करना है ताकि ये पूरे इमेज व्यू की जो स्पेस है उसको ऑक्यूपाई कर पाए। अब हमने ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू यहाँ पे आ, बटन को यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे।
इस बटन का जो बैकग्राउंड कलर है वो यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे बैकग्राउंड कलर येलो कर देता हूँ और इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ यहाँ पे, सॉरी इसको ड्रैग करता हूँ ताकि इसका जो साइज़ है वो थोड़ा सा मैं इंक्रीज़ कर पाऊँ। अब हमने बटन का जो टाइटल है वो यहाँ पे लिखना है स्टार्ट ट्रांजिशन इस तरीके से, और इसका जो फॉन्ट है वो आप अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे सेट कर सकते हैं, इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे बोल्ड कर देता हूँ इसको, और आप चाहें तो इसका जो कलर है वो ब्लैक कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इस तरीके से जो हमारा ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो हमने रेडी कर दिया है। अब हमने कोडिंग करनी है, मगर कोडिंग करने से पहले हमें इस इमेज व्यू का जो IBOutlet है और इस बटन का जो IBOutlet एंड इस बटन का जो IBAction है वो हमें क्रिएट करने पड़ेंगे। तो उसके लिए मैं अपना जो फेवरेट मेथड है असिस्टेंट एडिटर, उसी की हेल्प लूँगा। तो चलिए अब हम IBOutlet and IBAction कैसे क्रिएट करते हैं ड्रैग एंड ड्रॉप की हेल्प के साथ वो हम देखेंगे। तो चलिए अब हम जो IBOutlet and IBAction है उसको बनाने के लिए मैं अपना जो फेवरेट मेथड है असिस्टेंट एडिटर उसी की हेल्प लूँगा। तो मेरे माउस का कर्सर देखिए, यहाँ पे जो सर्कल दो ज्वाइन किए हुए हैं इसको आपने क्लिक करना है। तो आप पहुँच गए हैं असिस्टेंट एडिटर के अंदर। साइड वाले पैनल्स को मैं हाइड कर देता हूँ ताकि आप क्लियरली देख पाएँ कि किस तरीके से IBOutlet and IBAction जो है वो क्रिएट होते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी जो डिफ़ॉल्ट क्लास है व्यू कंट्रोलर क्लास वो ओपन हो चुकी है। अब हमने इस करली ब्रैकेट के बाद पहले इस इमेज व्यू का IBOutlet क्रिएट करना है, तो उसके लिए मैं इमेज व्यू को सिलेक्ट करूँगा। आप चाहें तो डॉक्यूमेंट आउटलाइन विंडो में से भी इसको सिलेक्ट कर सकते हैं और कीबोर्ड पे आपने कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और यहाँ पे आउटलेट का जो नेम है वो आप अपने अकॉर्डिंगली कोई भी दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ माई इमेज व्यू और इसको कनेक्ट कर देते हैं। अब हमने इस बटन को सिलेक्ट करना है, कीबोर्ड पे फिर से कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप करना है यहाँ पे, और यहाँ पे आप कोई भी नेम आ, अपने अकॉर्डिंगली आप IBOutlet का जो है वो दे सकते हैं बटन के लिए। तो इसे मैं कनेक्ट कर देता हूँ। अब हमने बटन का जो IBAction क्रिएट करना है तो उसके लिए हम व्यू डिड लोड जो मेथड है उसके बाद हमने यहाँ पे इस बटन को सिलेक्ट करके कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और यहाँ पे जो IBAction का नेम है वो आप अपने अकॉर्डिंगली कुछ भी लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ स्टार्ट ट्रांजिशन और इसे कनेक्ट कर देते हैं। तो अब आप देख सकते हैं कितने सिंपल वे के साथ हमने जो IBOutlet and IBAction है दोनों क्रिएट कर दिए हैं। अब मैं फिर से स्टैंडर्ड एडिटर में चलूँगा और साइड वाले पैनल्स को अनहाइड करते हैं और एक बार अपना जो जहाँ पे हमने चेंजेस की हैं, मॉडिफिकेशंस की हैं व्यू कंट्रोलर क्लास को, इसको मैं एक बार सेव कर देता हूँ।
अब हमने कोडिंग की तरफ जाना है। कोडिंग काफ़ी इजी है, उसके लिए मैं फिर से साइड वाले पैनल्स को हाइड कर देता हूँ। अब हमने जो कोडिंग करनी है वो डायरेक्टली करनी है इस start transition I B action method के अंदर। तो उससे पहले इस कमेंट वाली लाइन को मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। अब हमने इसके अंदर जाके कोडिंग करनी है, तो कोडिंग काफ़ी इजी है। कोडिंग में हमने जो ट्रांजिशन यूज़ करनी है वो करनी है Curl Down transition. तो उसके लिए मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा U I view dot animate function, और एनिमेट फंक्शन को यूज़ करने के लिए यहाँ पे आ, देख लेते हैं कौन सा हमने यहाँ पे यूज़ करना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे सेकंड वाला पहले देखता हूँ। तो बिल्कुल ठीक है, सेकंड वाले में पहला पैरामीटर है वो है विद ड्यूरेशन। तो विद ड्यूरेशन बेसिकली यहाँ पे इसको हटा देते हैं क्योंकि हमने जो ट्रांजिशन है वो आ, इमेज व्यू के ऊपर अप्लाई करनी है। तो यहाँ पे मैं विद वाला जो यूज़ करूँगा, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सॉरी you I view dot, यहाँ पे हमने यूज़ करना है ट्रांजिशन, और सेकंड वाला मेथड यूज़ करेंगे। विद में हमने यूज़ करना है माई इमेज व्यू, जिसके ऊपर हमने ट्रांजिशन अप्लाई करनी है, कितने टाइम के लिए ट्रांजिशन अप्लाई करनी है। यहाँ पे आपने ध्यान देना है कि मैंने पहले U I view dot animate function को यूज़ करने की कोशिश की है, मगर नहीं, ट्रांजिशन इफेक्ट के लिए आपने U I view dot transition वाला जो मेथड है वो यूज़ करना है। ड्यूरेशन में डाल देता हूँ मैं थ्री सेकेंड। ऑप्शन के अंदर आपने यहाँ पे यूज़ करना है डॉट लगा के transition Curl Down. यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटोमेटिकली जो ऑप्शन है वो मेरी आ चुकी है। अब हमने एनिमेशंस के अंदर यहाँ पे आ, इस तरीके से करली ब्रैकेट्स यूज़ करनी है, और कंप्लीशन के अंदर भी हमने इस तरीके से करली ब्रैकेट यूज़ करने के बाद वहाँ पे अंडरस्कोर इन इस तरीके से लिखना है। तो एनिमेशन के अंदर हमने क्या करना है, जब तक आपकी ट्रांजिशंस अफेक्ट करेंगी उतने टाइम के लिए हमने जो कलर है बटन का, स्टार्ट ट्रांजिशन वाले बटन का जो कलर है वो ग्रीन करना है। तो उसके लिए मैं लिखूंगा self dot my button view dot background colour, और यहाँ पे मैं कलर यूज़ करूँगा यू आई कलर के थ्रू डॉट ग्रीन। और जब आपकी ट्रांजिशन कंप्लीट हो जाए उसके बाद में हमने बटन का जो कलर है वो फिर से येलो करना है। तो उसके लिए मैं कंप्लीशन वाले जो यहाँ पे आप देख सकते हैं एट्रीब्यूट, उसके अंदर जो ब्लॉक है, कोडिंग ब्लॉक है, उसमें मैंने लिखना है self dot my button view dot background colour equal to, यहाँ पे लिख देते हैं you I colour dot yellow. इस तरीके से आपने लिखना है। तो चलिए फ्रेंड्स Students, यहाँ पे हमने कोडिंग जो है वो कर दी है।
आप चाहें तो वीडियो को यहाँ पे पॉज करके इसकी कोडिंग जो है वो नोट डाउन कर सकते हैं। अब हमने इसको एक बार सेव करना है, इसको मैं स्टॉप कर देता हूँ और यहाँ पे पुरानी वाली ऐप को यहाँ पे मैं बंद कर देता हूँ। अब इस नई ऐप को मैं यहाँ पे रन करता हूँ और देखते हैं किस तरीके से ये इफ़ेक्ट कर पाती है सिमुलेटर के अंदर। तो आप देख सकते हैं विदाउट एनी एरर जो इसका बिल्ड है वो सक्सीड हो चुका है। अब हमने इसकी आउटपुट देखनी है किस तरीके से निकल के आती है। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट बटन, जो स्टार्ट ट्रांजिशन वाला बटन है इसके ऊपर क्लिक करता हूं। तो आप देख सकते हैं Curl Down animation बिल्कुल अच्छे से वर्क कर रही है और स्टार्ट ट्रांजिशन वाला बटन जो है वो भी येलो से ग्रीन हो रहा है और उसके बाद में फिर से येलो हो रहा है। तो ये भी बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रहा है। तो फिर से एक बार देख लेते हैं यहाँ पे दोनों ही जो Animation इफ़ेक्ट्स हैं वो आप देख सकते हैं यहाँ पे किस तरीके से निकल के आए हैं। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की एग्जांपल जिसमें हमने देखा कि किस तरीके से आपने Curl Down transition वाला जो इफ़ेक्ट है वो U I view dot transition method की हेल्प के साथ ईजिली आपने अपने ऐप के अंदर जो है वो एम्बेड करना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए। अगर और भी वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर आप इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि जैसे हम कोई नई वीडियो अपने चैनल के ऊपर अपलोड करें तो उसका जो नोटिफिकेशन है उसी टाइम पे आपके पास जो है वो पहुंच पाए। तो चैनल के साथ बने रहिए, वीडियोस देखते रहिए, प्रोग्रामिंग सीखते रहिए। Thanks friends for watching our videos. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ। तब के लिए बाय बाय।